नमस्कार आपके बीच मैं आज उपस्तित हूं भारत के महान व्यक्तित्तो श्रिंकला में एक खास व्यक्तित्तो के साथ जिने हम भारत का संबिदान निर्माता कहते हैं अचुत्तो धारक कहते हैं महान कानौन विद्ध भी कहते हैं और जिनकी और हम इशारा कर रहे हैं वे हैं भारत के पहले कानुन मंत्री भीम राव अमबेटकर। डॉक्टर भीम राव अमबेटकर का जन्म मद्द्प्रदीश राज्जी के प्रमुख एक सहर है अंदौर। उसके निकट एक महू नाम का जगह था उसी उन दिनों छाबनी थी वहीं हुआ था 14 अप्रेल 1891 को उनका जन्म एक ऐसे परिवार में हुआ था जिसे उन दिनों आज की बात मैंने करा उस समय के समाज की नजर उसे परिवार पर थोड़ा सा अच्छे ढंग से नहीं परती थी यानि एक उसे अच्छूत परिवार कहा जाता था उसमें उनका जन्म हुआ था महार जाती के थे महार जाती के प्रती उस समय का जो दृष्टि कौन था वह कुछ दूसरा था जब इनका जन्म हुआ इनका लालन पालन हुआ उसके बाद जब इनकी उमर पढ़ने लाइक हु इसे उनके जीवन पर बड़ा गहरा प्रभाव परा, इनको विद्याले में कक्छा से बर्ग से बाहर बैठा दिया गया, अब वो बर्ग से बाहर बैठने का, समाद से कट जाने का, समाद उसे कटा हुआ देखता है, या एक बालक के मस्तिश मस्तिश पर उसका एक गहरा जाती है कि हम हर संभाव कोशिस करेंगे कि भारत से यह जो छुआ छूत है इसको दूर करें और आजीवन उन्होंने उसे दूर करने की कोशिस की थोरा साम उनका इनके प्रिवार के बारे में जानते हैं पिता, राम जी, मुला जी, सक्पाल, पिता जी जो थे वो एक सैनिक थे माता थी भी माबाई और इनके माता का देहांत जब इनकी अमर महज पांच साल थी तब हो गया, यह पांच बरस की अबस्ता में बालक के उपर से माता की का जो साया है, वह हट जाता है, इसके बाद इन्होंने अपनी पढ़ाई आगे जारी की, पढ़ाई को इनके बरोदरा के गायक बाट फैमली से कहा जा सकता है कि उस समय के जो वरोदरा के नरेश थे, राजा थे, उन्होंने इनकी काफी मदद की, प्रात्मिक सिक्षा, जब या फिर जो मद्द सिक्षा कहलें, यह जब उन्होंने प्राप्त किया भारत में रहकर, तो उन्होंने प्रेरित किया इनको और उनके ही प्रियासों से 11 नवेंबर 1970 को भीमरावमेट कर जी कैलिफोर्निया अमेरिका में कोलंबिया विश्वी द्याले में उच्च सिक्षा प्राप्त करने के लिए गए वही से उसके बाद लंदन गए जहां से उन्होंने बेरिष्टी की सिक्षा प्राप्त की थी तो इस प्रकार से बरोदरा नरेश का बहुत वरा योगदान इनके उच्च सिक्षा को प्राप्त करने में रहा कानौन की डिग्री उन्होंने प्राप्त की लेकिन उससे पहले हम देखें तो 1907 इस्वी में उन्होंने मैट्रिक परिक्षा उत्रिन की थी और मैट्रिक की परिक्षा उत्रिन करने से पहले ही बैबाहिक बंदन में बंद चुके थी उनका विबाः 1906 इस्वी में रामा बाई शुरू की 1923 इसवी से उन्होंने नियमित वाकालत की सुरुवात की थी शंपादिक उन्होंने कुछ पत्र पत्रिकाओं का संपादन भी आरम किया उनके द्वारा शंपादित पत्रिका में मुक नायक और बहे सिक्रत अभारत था 22 कृत भारत का शंपादन उन्हें 3 अप्रेल 1927 से सुरू किया था 1927 इस भी में उनको एक कॉलेज का लेक्षर भी बनाया गया यानि वो एक लेक्षर भी बने दो बाते हां हम कहना चाहेंगे एक तो जब उन्होंने उच्छ सिक्षा प्राप्त करने के लिए कॉलेज में डिमिशन कराया था तो उस समय वह महार जाती से ही नहीं बरन जिसे हम अच्छुत कहते थे अच्छुत जाती से उच्छ सिक्षा प्राप्त करने बाले पहले ब्यक्दी बने कहते और एक बात मैं और बताना चाहता हूँ उस विद्याले, मतलब इनके विद्याले और महा विद्याले के दौरान जो इनके साथ हो रहा था यह भी थोड़ा अजीब साथ था जब यह पानी पीने के लिए जाते थे तो अपरवर्ग, यानी शवरण वरग के जब बच्चे उनको पानी पिलाते थे तो उपर से पानी को डालते थे और एक अपने हात में करमे पानी को गरहन करते थे इस प्रकार से उनके अंदर ये तवाम जो बिवस्था थे इसके प्रती बहुत गहरा दर्द था और शोचते थे कि ऐसा क्यूं होता है कि जाती के आधार पर ऐसा भेद भाव क्यूं किया जाता है उन्होंने जीवन परियंत वह अकालत की कि समाज में विभेदन उसकी इच्छा सक्ती स्रम का जो विभाजन हो वह जाती के आधार पर नहीं होना चाहिए उसकी इच्छा सक्ती उसकी कारे कुशलता और उसकी जो जग्यता है इससे होनी चाहिए उन्हेंने बहुत सारे पुष्टक को काभी प्रकासन किया उनके द्वारा प्रकासित उनके द्वारा जो पुष्टक लिखी गई उन्हें में प्रमुख्य है इसके बाद जब हम बात करे भारत की सक्राजनीत में उसक्रिय होते हैं 1928 सिस्वे में जब साइमन कमीशन भारत आता है तो मुंबई में इन्हें साइमन कमीशन का सदस से बनाया जाता है ध्यान में रखना है साइमन कमीशन के सदस से बनने वाले वैक्ति होते हैं भारत की राजनीत में शक्रिये हुए जब मैकडोनल्ड ने एक सामपरदाइक पंचाट लाया और इस ये उसने हिंदु धर्म को एक और बार बरगिकर्ट करने की कोशिस की गांधी जी पूना की अरवदा जेल से उन्होंने जब इसका विरोध किया और अंसन पर बैठ गए तो कस्तुरवा जाती है कस्तुरवा गांधी जाती है भीमराव अंबेटकर के पास और उनसे कहती है कि मैं अपने पती के जीवन की भीख मांगती हूँ फिर कस्तुरवा की कहने पर भीमराव अंबेटकर गांधी जी से बात करने के लिए तयार होते है और 1932-32 में एक बहुत बरा डील होता है गांधी जी और अंबेटकर के बीच में जिसे हम लोग पूना समझोता के नाम से जानते हैं तो गांधी जी और अंबेटकर ने के बीच हुए समझोते को हम लोग पूना समझोता कहते हैं पूनायापक्त के नाम से जानते हैं इससे थोरा सा और पीछे लोटे हम तो जब गोल में सम्मिलन हो रहे थे लंडन में तो तीनों ही गोल में सम्मिलन में भारत ही है जो पासिपेट किये उनमें हो थे भीमरा अमबेट कर और इनको 1930 सीषवी मेंघ नियोता मिला था आमंतृत क आगया था गोल में सम्मलित होने की लिए. इसके आलाबी उन्होंने भारत के निर्मान में, भारत के शंविधान बनने में, भारत के शौतंतरता अंदोलन में, जो योगदान उन्होंने दिया है, इसको अब हम जानते हैं. यो तो भारतिय इतिहास भीमराओ अमबेड करके कई योगदानों के लिए उनको जानेगा लेकिन जो खास योगदान उनका रहा है उनमें से है बिधान सभा में उन्होंने महार वेतनबील 14 मार्च 1929 सिस्वी को पारित किया जैसा कि जिक्रव ने पीछे किया 1928 सिस्वी में उम्में में साइवन कमिशन के सदस्वे बने और मंदिर में अच्छोतों के को प्रवेश को लेकर के 1930 सिस्वी में उन्होंने एक बहुत बड़ा अंदोलन चलाया था कालारा मंदिर में अच्छोतों के प्रवेश के लिए तो तीन मार्च उनिशो तीस सिवी से यह सुरू हुआ था इसके अलावे उन्होंने भारत के शम्मिधान के निर्मान के लिए बहुत बड़ा काम किया शम्मिधान सभा में जो प्रारूप शमीती थी ड्राफ्टिंग कमिटी जिसे हम कहते हैं उस समीती के वो अध्रक्स थे उन्होंने जो कारे किया उस निर्मान के शम्मिधान निर्मान के लिए जो कारे किया इसलिए उनको शम्मिधान का जनक भी कहा जाता है 13 अक्टूबर 1935 सिवी को उस सरकारी लौफ ओलेज के परधाना चारे बने इसके आलावे जैसा हमने जिक्र पीछे किया है तीनों गोल में सम्मिलर में सम्मिलित हुए थे छे अगर्स निर्मान को उनको गोल में सम्मिलर में निमंतरन मिला था 1923 सिवी शेवकाला सुरू किया था मुंबई हाई कोट में और लौ कॉलेज के प्रोफेसर बने थे 1928 सिवी में अपने अनुयाईयों को एक बातों बराबर कहा करते थे जो शायद निके अनुयाई ही नहीं समस्तों लोगों पर लागू होता है कि अगर आप और सिक्षित है अगर आप और संगठित है और अगर आप में परिस्रम करने की संघर्ष करने की सकती नहीं है तो आप कभी भी सफल नहीं हो सकती इसलिए अपने अनुयाईयों को कहते थे सिक्षित बनो संघर्ष करो संगठित रहो सिक्षित बनो, संगर्स करो, संगठित रहो एक वक्त आया जब उनके अंदर एक गहरी पीरा थी और उन महसूस कर रहे थे कि उनके कुछ अपने ही पढ़े लिखे मित्रों ने उनके साथ उचित नहीं किया तब 18 मार्श 1956 में आगरा में उन्होंने एक बात कही थी कि मुझे पठे लिखे लोगों ने ही धोखा दे दिया महारत के संभिधान के बनाने में महत्वण योगदान देने वाले भीमराव मेट कर कानिधन 6 दिसंबर 1956 को दिल्ली में हो गया राष्ट सदय उनके प्रती कृतग्यता ग्यापित करता रहेगा शदय उनका अभारी रहेगा बहुत बहुत धन्यवाद